अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to Dubai Infotech channel. आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है सब जॉब सीकर्स के लिए, क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी। लोग पूछ रहे थे कि हम दुबई में अगर अप्लाई कर रहे हैं तो हमारे CV का फॉर्मेट कैसा होना चाहिए, मैं उनको कोई CV का फॉर्मेट प्रोवाइड कर सकता हूँ, नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि जितनी भी ऑनलाइन वेबसाइट है जो कि सीवीज़ की फॉर्मेट्स देती है या बनाती है, जिनमें जाके आपको उनको पर फॉर्मेट आपको तीन डॉलर से पाँच डॉलर पे करना पड़ता है। लेकिन मैं इस वीडियो के अंदर आपके लिए पाँच डिफरेंट फॉर्मेट्स लेके आया हूँ, सीवीज़ के फॉर्मेट्स लेके आया हूँ, जो कि बिल्कुल फ्री हैं, जो कि मैंने खुद क्रिएट किए हैं आप लोगों के लिए, और आप विदाउट पेइंग एनी थिंग आप उनको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। व्यूअर्स, CV बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपकी जॉब सिलेक्शन के अंदर, क्योंकि CV ही वो चीज़ है जो कि आपको रिप्रेजेंट करती है किसी एम्प्लॉयर के आगे। क्योंकि इन your absence जब आप किसी को CV भेजते हैं, ऑनलाइन भेजते हैं, जब खुद जाके देते हैं, तो वो जब CV पढ़ते हैं तो वो वहाँ से ही आपके जो भी एजुकेशनल बैकग्राउंड, आपके एक्सपीरियंस का सब कुछ अंदाज़ा लगाते हैं। तो वो CV आपका जो फर्स्ट इंप्रेशन है वो क्रिएट करती है उनके ऊपर। बहुत सारे लोग सीवीज़ के ऊपर बहुत सारी गलतियां कर देते हैं, या तो वो सही डिस्क्रिप्शन नहीं डालते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो नहीं डालते हैं, या वो फिर अननेसेसरी कोई ऐसी चीज़ें डाल देते हैं, और उसके बाद जो CV का जो साइज़ होता है वो तीन से पाँच सफ़े का हो जाता है। कोई भी इतनी लंबी CV नहीं पढ़ता है, रिक्रूटमेंट एचआर कोई भी आपकी इतनी लंबी CV नहीं पढ़ेगा। मैं आपको यही एडवाइस करूंगा कि मैक्सिमम मैक्सिमम आपने दो पेज की CV बनानी है, यही बेस्ट CV होती है। जितनी शॉर्ट एंड स्वीट CV होगी, जितना आप उसको मिनिमम रह के टू the point अपने जो भी एजुकेशनल और आपका एक्सपीरियंस है वो देंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा है। मैं अभी आपको स्क्रीन के ऊपर पांच डिफरेंट फॉर्मेट्स दिखा रहा हूं, ये बिल्कुल फ्री है, मैंने क्रिएट किए हैं। आप इनको बहुत ईजिली अमेंड कर सकते हैं, डाउनलोड करके आप इनको अमेंड कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको वीडियो में आगे जाने से पहले बताऊंगा कि आप इनको अमेंड प्रॉपरली करिएगा। मैं आपको वीडियो में आगे चल के आपको अमेंड करने का तरीका भी बताता हूं, क्योंकि इनके ऊपर जो पिक्चर लगी है वो समझाने के लिए मैंने अपनी लगाई हुई है। जब आप उसको अपनी पिक्चर को चेंज करेंगे तो आपने इस फॉर्मेट में रह के ही चेंज करना है। मैं भी आपको बताता हूं कि आप मेरी पिक्चर को हटा के अपनी पिक्चर किस तरह इन सीवीज़ में लगा सकते हैं और कैसे आपने जो भी नेसेसरी डिटेल देनी है वो आपने कैसे देनी है। व्यूअर्स, अगर आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो kindly do subscribe the channel, क्योंकि मैं दुबई और यूएई में इसी तरह की जॉब रिलेटेड वीडियोस लेके आता रहता हूँ। सो व्यूअर्स, चलिए अभी मैं आपको स्क्रीन पे ले जाता हूँ, अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे ले जाता हूँ, आपको बताता हूँ कि ये फॉर्मेट्स आपने कैसे according to your requirement amend करने हैं। इन सारे फॉर्मेट्स के लिंक्स जो है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप वन बाय वन यहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन डाउनलोड करने से पहले आप ये वीडियो एंड तक लाजमी देख लें, क्योंकि फिर आप डाउनलोड करने के बाद उसको अमेंड नहीं कर पाएंगे सही तरीके से। जब उसको आप अमेंड नहीं करेंगे तो फॉर्मेट ख़राब हो जाएगा, क्योंकि हर एक जो भी CV है उसको अकॉर्डिंग टू that format उसको जो भी है प्रॉपरली मैंने उसको एडजस्ट किया हुआ है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट।
सो व्यूअर्स, अभी मैं वन बाय वन आपको दिखा देता हूं कि आपने एडिटिंग कैसे करनी है। लाइक आपने अगर अपनी पिक्चर लगानी है इसमें तो कैसे लगानी है, बहुत ही सिंपल है, सिर्फ आपका एक मिनट लगेगा। लेकिन अगर आप इसको ठीक प्रोसीजर से फॉलो नहीं करेंगे तो आपकी CV की जो पिक्चर है इस तरह बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो बहुत ही सिंपल है। जैसे मेरी जो पिक्चर लगी है इसको मैं अभी कट कर देता हूँ और इसकी जगह जब आपने अपनी पिक्चर लगानी है तो आप सबसे पहले यहाँ पिक्चर्स में जाएंगे और वहाँ से आप अपनी पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे जहाँ पे भी है। तो जैसे ही आप पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे तो इस तरह का फॉर्मेट आएगा। अभी आपने इसको एडिट करना है तो यहाँ पे ऊपर कॉर्नर के ऊपर यहाँ पे आप क्रॉप में चले जाएंगे। जैसे ही क्रॉप में जाएंगे तो यहाँ पे जो आपका सेकंड ऑप्शन है क्रॉप विद शेप्स, तो आपको जो मैंने इसमें सेलेक्ट किया हुआ था ये वाली शेप मैंने सेलेक्ट की थी, आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही आप करेंगे तो ये इस तरह की आपको हो जाएगी। अभी जो मेन पार्ट आता है कि आपने इसको सही तरीके से एडिट करना है, तो यहाँ से आप दोबारा क्रॉप के ऊपर जाएंगे। अब पहला ऑप्शन आप जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। अभी आप इसको मूव कर सकते हैं जहाँ पे भी आपने सेट करना है, जहाँ पे भी आपने ये लगानी है, अकॉर्डिंग टू that आपने इसको छोटा बड़ा करना है। तो आप देखें ये जो पिक्चर का साइज़ है ऊपर वो छोटा बड़ा हो रहा है, जो जो आपकी पिक्चर है वो भी आप इधर से इजीली मूव कर सकते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पे बिल्कुल ठीक आ रही है। जब मैं समझता हूँ तो मैं इसको ऐसे करके तो इसको कहीं भी और दूसरी जगह पे डबल क्लिक कर दूंगा तो ये अभी हो गई। अभी आपने इसका बॉर्डर कैसे लगाना है, जिस तरह के वो एक ग्रीन बॉर्डर था तो आपने इसके ऊपर डबल क्लिक करना है और ऊपर जहाँ पे पिक्चर बॉर्डर लिखा हुआ है तो यहाँ पे आप आ जाएंगे। यहाँ पे ग्रीन कलर है क्योंकि बाकी सारा पे ग्रीन है तो आप यहाँ पे भी इसका ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेंगे। और बॉर्डर को थिक करना है तो आप नीचे यहाँ पे आके ये जो लाइन्स लगी हुई है मोर आउटलाइन कलर के नीचे यहाँ पे आप आके इसको थिक भी कर सकते हैं जितना आपकी रिक्वायरमेंट है अकॉर्डिंग टू that. अभी आप देखें ये थिक हो गया है, तो इसको अभी आप छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। ये इसमें आपकी पिक्चर क्वालिटी के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। और अगर आपने इसको मूव करना है तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और नीचे आके आपने इधर इसको इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर देना है, तो ये आप इजीली यहाँ से मूव भी कर सकते हैं। व्यूअर्स, ये दूसरा फॉर्मेट है, पहला फॉर्मेट है मैंने आपको दिखा दिया, ये सेकंड फॉर्मेट है। इसका आप देख सकते हैं पिक्चर जो है वो सर्कल में है, सेम उसी तरह आपने करना है। अभी मैं इसको कट कर देता हूँ और मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि आपने इसका सर्कल कैसे बनाना है। आप उसी तरह जाएंगे, अपनी पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे, पिक्चर इस तरह की आ रही है, सेम जगह पे जाएं, क्रॉप विद शेप से पे जाएं और यहाँ से आप यहाँ पे ये जो सर्कल है इसको नीचे क्लिक कर ले। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये ओवल शेप में आएगा, आप इसको इजीली एडजस्ट कर सकते हैं, उसका इतना बड़ा इशू नहीं है। आप इसको ऐसा करें, दोबारा आप क्रॉप में चले जाएं तो आप अभी आप इसको इजीली सेलेक्ट कर सकते हैं। आप इसको बिल्कुल एक राउंड सर्कल बना सकते हैं जितना आपको चाहिए, जितनी आपको स्पेस चाहिए आप उसके अकॉर्डिंगली करें। और इसके बीच में आप अपनी जो भी पिक्चर है उसको आप मूव करके एडजस्ट करेंगे। आप डबल क्लिक करेंगे तो ये आपका सर्कल हो गया। अभी आपने अगर इसमें आउटलाइन बॉर्डर देना है तो सेम प्रोसीजर में आपने उसको डबल क्लिक करना है, पिक्चर के ऊपर चले जाएंगे, यहाँ पे ब्लू बॉर्डर दिया होता है, आप कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे ब्लू बॉर्डर दे देंगे। अगर आपने बॉर्डर को थिक करना है तो यहाँ पे मोर आउटलाइन के नीचे आके आप इसको थिक भी कर सकते हैं जितना आपको चाहिए अकॉर्डिंग टू that. तो अभी ये भी आपकी हो गई है। बाकी सारा आप इधर अपना नाम, एजुकेशन, वर्क एक्सपीरियंस, ये सारा आप एडिट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your profile. इसीलिए मैंने इसको एक बेसिक फॉर्मेट में रखा है जिसमें आप अपना जॉब टाइटल्स वगैरह सब कुछ खुद डाल सकते हैं, जो भी ट्रेनिंग्स है, एजुकेशन है, वो अकॉर्डिंग टू दैट आप अपना रिक्वायरमेंट डाल सकते हैं। व्यूअर्स ये तीसरा फॉर्मेट है, सेम उसी तरह इसमें भी सर्कल है, इसमें भी आपको कोई और चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अपने जो बेसिक बायोडाटा है, आप सिटी, फ़ोन नंबर, प्रोफाइल आप अपना खुद एडिट कर सकते हैं। अगर आपने फ़ोटो एडिट करनी है सेम आप इसको कट करें, आप इंसर्ट में जाके अपनी जो भी आपकी पिक्चर पड़ी हुई है आप वहाँ से उसको सिलेक्ट करें। पिक्चर के ऊपर क्लिक करने के बाद क्रॉप पे जाएं, क्रॉप में जाने के बाद जिससे मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था सर्कल को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद ही आपने दोबारा क्रॉप में जाना है। तो आप अभी इसको सर्कल को भी मूव कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट, जितना बड़ा छोटा आपने करना है मैं उसको कर देता हूँ। और बहुत ही सिंपल है ये, आपने जैसे ही उसको सिलेक्ट करना है आप डबल क्लिक करेंगे। अगर आपने इसको मूव करना है तो राइट क्लिक करके रैप टेक्स्ट के ऊपर जाएंगे और इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर देंगे। अभी आप इसको ऊपर नीचे मूव भी कर सकते हैं। आउटलाइन बॉर्डर देना है तो सेम प्रोसीजर, आप पिक्चर बॉर्डर में जाके कोई भी आउटलाइन बॉर्डर इसको दे सकते हैं, थिक भी कर सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें आप यहाँ पे experience, education, communication, leadership, reference वगैरह अपलोड कर सकते हैं। आप मैक्सिमम दो पेज की CV बनाएं, जिस तरह मैंने बताया था आपको कि आप दो पेज की CV बनाएं, दो से ज़्यादा कोशिश करें कि नहीं जाए। व्यूअर्स ये फोर्थ फॉर्मेट है, इसमें आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा फॉर्मेट पहले से थोड़ा डिफरेंट है। तो यहाँ पे भी अगर आपने पिक्चर लगानी है तो सेम आपने चले जाना है इंसर्ट में, अपना जो भी डिवाइस में से आप अपनी पिक्चर सेलेक्ट कर लें। बड़ी है तो आप इसको यहाँ से राइट क्लिक करेंगे तो उसी टाइम पे आप इसको इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर देंगे। तो अभी ये आपकी पिक्चर आप इजीली इसको एडजस्ट कर सकते हैं, जितना आपको चाहिए आप उतना उसको एडजस्ट कर लें। एडजस्ट करने के बाद आप इसको ऊपर से मूव भी कर सकते हैं इजीली, और कहीं से भी यहाँ पे जाके आप कॉर्नर के ऊपर इसको जिस तरह मैंने अपना रखा हुआ था आप इसको इजीली सिलेक्ट कर सकते हैं। बड़ा छोटा करना है अकॉर्डिंग टू आपकी जितनी रिक्वायरमेंट आप उसको साइज़ का कर दें। और इसके बाद आप इसको डबल क्लिक करके ऊपर कोई भी बॉर्डर दे सकते हैं, जिस तरह मैंने ये बॉर्डर दिया हुआ था तो आप इसको कोई भी बॉर्डर दे सकते हैं, मूव कर सकते हैं। तो ये आपके ये फॉर्मेट भी रेडी हो जाएगा। बाकी सारी चीज़ें आप सिंपल है, एक्सपीरियंस, जॉब टाइटल्स अगर आपके पास है तो डाल दें, नहीं तो बाकी एजुकेशन और सारी चीज़ें तो आपको डालनी ही पड़ेंगी। सो व्यूअर्स ये फिफ्थ फॉर्मेट है, ये भी सेम फॉर्मेट है, इसमें भी आपको बताना है। अभी मैं आपको नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैंने पिछले दो तीन फॉर्मेट्स में आपको बताया कि आपने अपनी सर्कल पिक्चर कैसे करनी है, तो सेम प्रोसीजर आपने यहाँ पे अप्लाई करना है। इसके बाद आप सेव कर लेंगे और बाकी चीज़ें कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आप इनको सारे जितने भी फॉर्मेट्स हैं उनको डाउनलोड कर सकते हैं, उन सब के लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। आप वन बाय वन आप आके उनको डाउनलोड करें, जो आपको फॉर्मेट अच्छा लगता है आप उसको अकॉर्डिंग टू दैट अपनी रिक्वायरमेंट उसको एडजस्ट कर सकते हैं।